नमस्कार, मैं हूं गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number 1 news channel clean news MP। चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। एमपी के सरकारी कर्मचारियों के लिए खुशखबरी, रक्षाबंधन से पहले सरकार ने बढ़ाया महंगाई भत्ता। आज शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व वाली मध्य प्रदेश सरकार ने रक्षाबंधन के पर्व से पहले प्रदेश के सरकारी कर्मचारियों को बड़ा तोहफा दिया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने श्रावण मास के तीसरे सोमवार की बधाई देते हुए एक महत्वपूर्ण घोषणा की। सरकार ने राज्य के सरकारी कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में वृद्धि की। सरकार ने महंगाई भत्ते को 3% बढ़ाकर 34% करने का निर्णय लिया है। किसानों के लिए अच्छी खबर, आज से ऐप पर दर्ज करा सकेंगे फसल की जानकारी, ऐसे मिलेगा लाभ। मध्य प्रदेश के किसानों के लिए अच्छी खबर है। मेरी गिरदावरी मेरा अधिकार के तहत किसान आज सोमवार 1 अगस्त से एमपी किसान ऐप पर अपनी फसल की जानकारी दर्ज करा सकेंगे। यह सुविधा 15 अगस्त तक मिलेगी। ऐसे में किसान गिरदावरी में भी आत्मनिर्भर बनेंगे। मध्य प्रदेश के किसान अब गिरदावरी में भी आत्मनिर्भर होंगे। मेरी गिरदावरी मेरा अधिकार में किसान अपनी फसल की जानकारी एमपी किसान ऐप के माध्यम से दर्ज कर सकेंगे। इंदौर को आज मिलेगी 2300 करोड़ की सौगात, 119 किलोमीटर लंबी 5 सड़क परियोजनाओं का शिलान्यास। मध्य प्रदेश को आज सोमवार 1 अगस्त को लगभग 2300 करोड़ रुपए लागत की 5 सड़क परियोजनाओं की बड़ी सौगात मिलने जा रही है। सोमवार को इंदौर के ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान एवं केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी 119 किलोमीटर लंबी 5 सड़क परियोजनाओं का शिलान्यास एवं वे साइड एमेनिटी का लोकार्पण करेंगे। भोपाल में एनआईए की कार्रवाई के बाद एमपी पुलिस अलर्ट, संदिग्ध किराएदारों की होगी जांच। जांच एजेंसीज को ऐसे संकेत मिले थे कि आतंकी संगठन सोशल मीडिया के जरिए भारत में अपनी जड़ें जमाने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे में राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए ने रविवार को देश के 6 राज्यों में विभिन्न ठिकानों पर छापेमारी की। जिन राज्यों में छापेमारी की गई उनमें मध्य प्रदेश भी शामिल है। एमपी के भोपाल में एनआईए ने छापेमारी की। गृहमंत्री ने बताया कि इसके बाद मध्य प्रदेश में पुलिस को अलर्ट किया जाएगा कि संदिग्धों पर नजर रखें। आज से बदला ये नियम, आप पर पड़ेगा सीधा असर। अगस्त 2022 में भी ऐसे कई बदलाव होने जा रहे हैं जिसका सीधा असर आपके जीवन पर पड़ने वाला है। बैंक ऑफ बड़ौदा के ग्राहकों के लिए जरूरी खबर है। 1 अगस्त 2022 से चेक से जुड़ा अहम नियम बदलने जा रहा है। धोखाधड़ी को रोकने के लिए अब 5 लाख रुपए से ज्यादा राशि वाले चेक के पेमेंट के लिए पॉजिटिव पे सिस्टम जरूरी कर दिया है। एमपीपीएससी इन पदों पर निकली है भर्ती, 25 अगस्त से पहले करें अप्लाई। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के उम्मीदवारों के लिए अच्छी खबर है। आयोग के द्वारा हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट में असिस्टेंट रजिस्ट्रार के 13 पदों पर भर्ती निकाली। इसके लिए आवेदन प्रक्रिया 6 अगस्त से शुरू होगी और 25 अगस्त तक चलेगी। उम्मीदवार 8 अगस्त से 27 अगस्त 2022 तक आवेदन में त्रुटि सुधार कर सकेंगे। प्रति सुधार पत्र 50 रुपये शुल्क देय अनिवार्य होगा। अधिक जानकारी के लिए उम्मीदवार आधिकारिक साइट mppsc.mp.gov.in पर विजिट कर सकते हैं।
एमपी के 11 जिले सूखे, यहां सामान्य से कम बारिश। मध्य प्रदेश में 16 जून से मानसून ने दस्तक दी। 27 जुलाई तक प्रदेश के ज्यादातर शहरों में खूब पानी गिरा। 1.5 महीने में प्रदेश में सामान्य से 16% ज्यादा यानी 21 इंच बरसात हो चुकी है। अब तक 18 इंच बारिश होनी चाहिए थी। बारिश का कोटा पूरा हो गया। फसलों की सिंचाई और पीने के लिए भी पानी का स्टॉक हो गया। लेकिन बुंदेलखंड, बघेलखंड के कुछ हिस्सों से मानसून रूठा हुआ है। प्रदेश में 11 जिलों को अब भी अच्छी बारिश का इंतजार है। झाबुआ, अलीराजपुर, दतिया, टीकमगढ़, निवाड़ी, सतना, रीवा, सीधी, सिंगरौली, कटनी और डिंडौरी में सबसे कम बारिश हुई। सब्सिडी बांटने में मध्य प्रदेश का देश में दूसरा नंबर। मध्य प्रदेश सरकार ने टैक्स के जरिए साल भर में अर्जित राशि का 28.8% हिस्सा मुफ्त की योजनाओं में खर्च कर दिया। अपनी टैक्स आय से सब्सिडी देने वाले में पंजाब 45.4% और आंध्र प्रदेश 30.3% ही मध्य प्रदेश से आगे रहे। रिजर्व बैंक ने अपनी एक रिपोर्ट में ये बात कही। ये रिपोर्ट राज्यों के बजट पर आधारित थी। मध्य प्रदेश सरकार ने बजट पेश होने के बाद 6,800 करोड़ रुपए के बिजली बिल माफ कर दिए थे। खुशखबरी, आज से सस्ता हुआ एलपीजी गैस सिलेंडर, जानिए नई कीमत। पेट्रोलियम कंपनीज गैस सिलेंडर की नई कीमतें हर महीने की पहली तारीख को जारी करती हैं। आज 1 अगस्त 2022 को भी पेट्रोलियम कंपनीज ने एलपीजी गैस सिलेंडर की नई कीमतें जारी की। आज जारी कीमतें देश में तत्काल प्रभाव से प्रभावशील हो गई हैं। पेट्रोलियम कंपनीज ने आज 1 अगस्त 2022 को कमर्शियल एलपीजी गैस सिलेंडर की नई कीमतें जारी की। कंपनीज ने 19 किलोग्राम वाले कमर्शियल सिलेंडर की कीमत में 36 रुपए की कटौती का ऐलान किया है। 27% ओबीसी आरक्षण का मामला, हाईकोर्ट में सुनवाई आज। मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में आज 1 अगस्त को अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी आरक्षण को 14 से बढ़ाकर 27% किए जाने के मामले में सुनवाई होगी। पिछली सुनवाई में हाईकोर्ट ने पूर्व में पारित 27% ओबीसी आरक्षण पर रोक संबंधी अंतरिम आदेश को बरकरार रखा था। आज से जस्टिस शील नागू और जस्टिस डीडी बंसल की डिवीजन बेंच में सभी याचिकाओं पर एक साथ रोजाना 1 घंटे सुनवाई होगी।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए clean news MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।